नमस्कार दोस्तों, Tata Sons versus Cyrus Mistry, ये केस दो तीन सालों से चल रहा है। इनफैक्ट आप कह लीजिए कि 2016-2017 से चल रहा है। अभी रिसेंटली 26 मार्च 2021 को Supreme Court का यहाँ पे डिसीजन आया है और फाइनली Supreme Court ने यहाँ पे बोल दिया कि भाई टाटा सन्स ने जो Cyrus Mistry को एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की पोस्ट से हटा दिया है, ये डिसीजन टाटा ग्रुप का सही था। टाटा सन्स जो कि मेजॉरिटी शेयर होल्डर्स हैं टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड में, इन्होंने Cyrus Mistry को हटाया। Cyrus Mistry शापूरजी पालोनजी ग्रुप के आप कह सकते हो रिप्रेजेंटेटिव हैं, जो कि टाटा में बहुत लंबे समय के लिए चेयरमैन रहे हैं। तो Cyrus Mistry को हटाए जाने का ये जो डिसीजन था टाटा का, फाइनली इसके ऊपर Supreme Court ने अपनी मोहर लगा दिया है और बोला कि ये डिसीजन सही है। Supreme Court का साफ-साफ यहाँ पे ये बोलना है कि अगर आप माइनॉरिटी शेयर होल्डर हो तो इसका मतलब कंपनीज एक्ट के अंदर ऑटोमेटिकली आपको एग्जीक्यूटिव बोर्ड पे जगह मिले ये जरूरी नहीं है। अगर आप स्मॉल शेयर होल्डर हो तो स्मॉल शेयर होल्डर के बिहाफ पे कंपनीज एक्ट के अंदर बोर्ड पे एक रिप्रेजेंटेटिव को on behalf of small share holders जगह देनी पड़ेगी, लेकिन माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स को जगह दी जाए ये जरूरी नहीं है। आप अपने articles of association of memorandum of association, मैं आपको बता दूं कि जब कोई प्राइवेट लिमिटेड कंपनी होती है ना, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के लिए तीन डॉक्यूमेंट्स बहुत जरूरी होते हैं। एक डॉक्यूमेंट होता है सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन, दूसरा डॉक्यूमेंट होता है आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन, तीसरा डॉक्यूमेंट होता है memorandum of association. In articles of association और मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में माइनॉरिटी का क्या राइट्स हैं, मेजॉरिटी शेयर होल्डर्स के क्या राइट्स हैं, सब कुछ लिखा हुआ होता है। अगर इस डॉक्यूमेंट में ये लिखा हुआ है कि जो माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स हैं उनको एग्जीक्यूटिव बोर्ड पे जगह मिलेगी तो मिलेगी, अगर नहीं लिखा है तो कंपनीज एक्ट में कहीं ये नहीं लिखा हुआ है। अब जब यहाँ पे Cyrus Mistry को बोर्ड से हटाया गया और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की पोस्ट से हटाया गया, उसके बाद Cyrus Mistry लंबे समय से केस लड़ रहे हैं शापूरजी पालोनजी ग्रुप के हिसाब से। तो बेसिकली ये न्यूज में क्यों है, टाटा ग्रुप और टाटा सन्स की क्या कहानी है, इसका बेसिक आपको आइडिया दूंगा। Cyrus Mistry का यहाँ पे क्या रोल रहा है, क्यों इनको हटाया गया है, Supreme Court के वर्डिक्ट के बाद चीजें यहाँ पे क्या निकल के आ रही है, माइनॉरिटी होल्डर्स के रिस्पेक्ट में कंपनीज एक्ट में क्या-क्या मैनिफेस्टेशंस निकलते हैं, इन सब चीजों के बारे में बात करेंगे। तो रिसेंटली टाटा ग्रुप के लिए यहाँ पे एक विक्ट्री है। Supreme Court ने अभी 26 मार्च 2021 को सेट असाइड कर दिया कौन से ऑर्डर को, NCLAT के ऑर्डर को। NCLAT मतलब national company law appellate tribunal. यहाँ पे NCLT और NCLAT दोनों इन्वॉल्व होंगे। NCLAT का एक ऑर्डर आया था जिसमें यह बोला गया था कि भाई Cyrus Mistry को आप एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बना दो। मैंने शायद पहले एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर बोल दिया, एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बना दो। उस एग्जीक्यूटिव चेयरमैन की पोस्ट से टाटा ग्रुप के या फिर टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड के जो मेजॉरिटी शेयर होल्डर्स हैं उन्होंने Cyrus Mistry को हटा दिया। फिर NCLT, NCLAT ने बोला कि नहीं रखो। अब Supreme Court ने बोला कि नहीं भाई, Cyrus Mistry को हटा दिया गया है तो ये हटाया जाना सही था।
यहाँ पे देखिए Supreme Court क्या बोल रहा है। All the questions of law are liable to be answered in favour of the appellants Tata Group and appeals filed by Tata Group are liable to be allowed and those by Shapoorji Pallonji Group are liable to be dismissed. यानी टाटा ग्रुप के बिहाफ पे जो अपील्स आई हैं उनको अलाउ किया जाएगा और शापूरजी पालोनजी ग्रुप के बिहाफ पे जो कि साइरस मिस्त्री जिसको रिप्रेजेंट करते हैं उसके बिहाफ पे जो अपील्स आएंगी उसको डिसमिस किया जाएगा। मतलब कुल मिला के टाटा ग्रुप का जो डिसीजन था साइरस पालोनजी मिस्त्री को हटाने का as the executive chairman of Tata Sons, ये सही था। और Supreme Court का साफ-साफ ये बोलना है कि अगर आप किसी एक कंपनी में माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स हो, इसका मतलब ये नहीं है, कहीं पे भी कंपनीज एक्ट में ये नहीं लिखा हुआ है कि माइनॉरिटी शेयर होल्डर को ऑटोमेटिकली बोर्ड पे जगह मिल जाएगी, ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ है। ये अलग बात है कि जैसा कि मैंने बताया कि प्राइवेट कंपनीज अपने आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन और मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में ये लिख सकते हैं कि हाँ भाई माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स को हम बोर्ड में जगह देंगे, बट अगर नहीं लिखा है तो कंपनीज एक्ट में कहीं पे भी नहीं लिखा हुआ है। तो ये रिसेंट न्यूज़ है, मुझे पता है आपको चीज़ें शायद ना समझ में आई हो, जब मैं बेसिक तरीके से चीज़ों को टेकअप करूंगा आपको सब समझ में आ जाएगा, तो थोड़ा सा पेशेंस रखिए। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया है कर दीजिए, इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया है कर दीजिए, ज्वाइन बटन दबा कर आप हेल्प कर सकते हैं। Harshit Dwivedi Education की Playlist सेक्शन में जाइए, वहाँ पे मैंने इकोनॉमी की, पॉलिटी की बुक्स कंप्लीट करा रखी हैं। लक्ष्मीकांत की पॉलिटी कंप्लीट है, स्पेक्ट्रम मॉडर्न हिस्ट्री का मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट कंप्लीट है, रमेश सिंह की इकोनॉमिक्स चालू है और सतीश चंद्र की मिडिल हिस्ट्री में अभी के लिए पढ़ा रहा हूँ। NCERT 6 से लेकर 12 तक की बहुत सी वीडियोस मैं बना चुका हूँ, बहुत सी अभी बन रही हैं, तो अगर आपको वो वीडियोस पसंद आए तो आप उनको भी रेफर कर सकते हो, और अगर ओवरऑल हेल्प मिल रही है तो आप ज्वाइन बटन दबा के हेल्प भी कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, अलग अलग प्रकार से आपसे जुड़ने की कोशिश करूंगा, फोटोज, वीडियोस और आपके मैसेजेस का जवाब देने के माध्यम से। साथ साथ टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, इस पर्टिकुलर लेक्चर की पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी, मेरे लेक्चर्स की नोटिफिकेशन आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। जो भी मैं बाकी करंट अफेयर्स की, एडिटोरियल्स की, इंडिविजुअल करंट अफेयर्स की वीडियोस बनाता हूँ, उनकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। अब बेसिक्स देख लेते हैं टाटा ग्रुप के। टाटा ग्रुप एक इंडियन मल्टीनेशनल कॉन्ग्लोमरेट है, मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। 1868 में जमशेद जी टाटा जी ने इसको फाउंड किया था। जमशेद जी टाटा बड़ा नाम है, रतन टाटा बड़ा नाम है, कहीं ना कहीं बहुत बड़ी ग्लोबल रिकॉग्निशन है टाटा इंडस्ट्रीज की। दुनिया की भर की बहुत बड़ी बड़ी कंपनीज खरीद रखी हैं टाटा ने। इंडिया का one of the biggest and oldest industrial group है ये, ठीक है भाई। अलग अलग टाटा की बहुत सारी कंपनीज हैं, ये सारी की सारी कंपनीज एक बड़े कॉन्ग्लोमरेट ग्रुप टाटा ग्रुप के अंदर आती हैं। अलग अलग टाटा कंपनीज के अपने अलग अलग बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं, अलग अलग शेयर होल्डर्स हैं। टाटा की कुछ कंपनीज की बात की जाए तो Tata chemicals, Tata communications, Tata consultancy services, Tata consumer products, Tata Elxsi, Tata Motors, Tata power, Tata steel, Jamshedpur FC, Jamshedpur football club भी इनका ही है, Tanishq, Voltas, Tata click, Tata projects limited, Tata capital, Titan, Trent और क्या क्या बोला जाए, Indian hotels company limited, Taj air, Vistara, Croma, Tata Starbucks, ये सब इनका ही है। आप समझ सकते हो काफी बड़ी कंपनी है।
तो ये सारी छोटी छोटी कंपनीज हो गई। छोटी छोटी तो खैर नहीं बोलना चाहिए, बहुत बड़ी कंपनीज हैं। इन कंपनीज के ऊपर एक ग्रुप हो गया जिसको आपने बोला टाटा ग्रुप। तो टाटा ग्रुप इन सबका मालिक हो गया। टाटा ग्रुप में मेजॉरिटी शेयर होल्डिंग किसकी है भाई? टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड। मतलब टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड आपने कंपनी बना दी। देखिए कंपनीज किस प्रकार से ऑपरेट करती हैं। आपने टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड नाम की कंपनी बना दी और इस कंपनी के एसेट्स में आपने डाल दिया टाटा ग्रुप को। तो जब टाटा ग्रुप के एसेट्स आपने डाल दिए तो टाटा ग्रुप के अंदर तो सारी टाटा की कंपनीज आ गई ना। तो Tata Sons private limited is the holding company of Tata group. Holding company का मतलब क्या होता है कि भाई टाटा ग्रुप के जितने भी शेयर्स हैं, जितनी भी ओनरशिप है, वो टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड के पास है। सिंपल बात है। तो जितनी भी टाटा ग्रुप की शेयर होल्डिंग हो, चाहे उनके लैंड होल्डिंग्स हो, टी एस्टेट्स हो, स्टील प्लांट्स, ऑलमोस्ट सब टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड के अंदर आते हैं। तो बेसिकली जो प्राइवेट ओन्ड कॉन्ग्लोमरेट है 100 कंपनीज का टाटा ग्रुप, ये किसकी ओनरशिप में? टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड की ओनरशिप में। और इसका हेडक्वार्टर्स कहाँ है? मुंबई का है। इस टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड को एज अ ट्रेडिंग एंटरप्राइज 1868 में बनाया गया था। शुरुआत में ये ओपियम और ट्री ट्रेड में पार्टिसिपेट करता था विद मंगोलिया एंड चाइना। बाद में ये टाटा ग्रुप की होल्डिंग कंपनी बन गई। अब अगर आप देखो तो इस टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड में टाटा सरनेम वालों की 66% इक्विटी कैपिटल है और ये 66% इक्विटी कैपिटल सीधे सीधे नहीं है, पहले बीच में आई है एक फिलैंथ्रोपिक ट्रस्ट। ओके, ये दो ट्रस्ट हैं टाटा फैमिली की, एक है सर दोराबजी टाटा ट्रस्ट और एक है श्री रतन टाटा ट्रस्ट। अब समझिए, टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड की 66% ओनरशिप किसके पास है? दो ट्रस्टों के पास है। एक ट्रस्ट है श्री दोराबजी टाटा ट्रस्ट, दूसरी है श्री रतन टाटा ट्रस्ट। रतन टाटा ट्रस्ट में रतन टाटा का कुछ परसेंटेज होगा, ठीक है, या फिर आप कह लीजिए कि रतन टाटा इसमें ट्रस्टी होंगे। ओके, तो अगर श्री रतन टाटा ट्रस्ट और श्री दोराबजी टाटा ट्रस्ट, इनके पास मेजॉरिटी होल्डरशिप है किसकी? टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड की। तो टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड का 66% शेयर्स दो ट्रस्टों के पास है, श्री दोराबजी टाटा ट्रस्ट, श्री रतन टाटा ट्रस्ट। और इन ट्रस्ट में अलग अलग टाटा की फैमिली के जो भी मेंबर्स हैं उनकी स्टेक होल्डरशिप होगी। तो रतन टाटा की अपनी स्टेक होल्डरशिप होगी, बाकी उनके जो फैमिली मेंबर्स हैं उनकी अलग अपनी स्टेक होल्डरशिप होगी। तो टाटा फैमिली के पास इस टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड में 66% शेयर्स हैं, समझ गए। और ये जो टाटा सन्स है, this is the owner of Tata name और टाटा ट्रेडमार्क। तो कहीं पे भी टाटा का नाम इस्तेमाल हो रहा है या टाटा का ट्रेडमार्क इस्तेमाल हो रहा है तो ओनर कौन है? टाटा सन्स है। और इस टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड की ओनरशिप में 66% दो ट्रस्टों के पास है, श्री दोराबजी टाटा ट्रस्ट और श्री रतन टाटा ट्रस्ट। और इन ट्रस्ट में जितने भी टाटा सरनेम वाले टाटा फैमिली को बिलोंग करने वाले लोग हैं वो इस ट्रस्ट में आते हैं अपनी अपनी ओनरशिप के हिसाब से।
अब यहाँ पे एंट्री होती है साइरस मिस्त्री की। साइरस मिस्त्री की क्या कहानी है? ये भी भाई खानदानी रईस रहे हैं, अपनी मेहनत पे खड़े होने वाले आदमी नहीं है, घर बाप दादा से मिले वाले आदमी है ये। तो साइरस पलांजी मिस्त्री, 4 जुलाई उन्नीस सौ अड़सठ को इनका जन्म हुआ। ये एक आयरिश बिजनेसमैन है इंडियन ओरिजिन के। He is the chairman of, he actually was the chairman of Tata group. कब से कब तक? 2012 से 2016 तक। 2016 तक इनको उखाड़ फेंका गया। जब 2016 में इनको उखाड़ फेंका गया था ना, तो इस प्रकार के मेमेस बन रहे थे कि इससे अच्छा तो एसएससी या यूपीएससी का एग्जाम दे लेते, निकाले नहीं जाते, टाटा के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन की पोस्ट से निकाल दिया गया। तो उस प्रकार के उस समय पे मार्केट में बहुत सारे जोक सर्कुलेट कर रहे थे। अब अगर आप बात करो तो टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड के छठे चेयरमैन रहे हैं साइरस पलोंजी मिस्त्री। ज्यादातर जो टाटा के चेयरमैन रहे हैं वो टाटा सरनेम वाले रहे हैं। ये दूसरे ऐसे पर्सन थे जो कि टाटा सरनेम के नहीं थे बट टाटा सन्स के चेयरमैन बने। पहले कौन थे? तो पहले थे नौरोजी सकलात वाला। नौरोजी सकलात वाला पहले ऐसे पर्सन थे जो कि टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बने, बट वो टाटा नहीं है। दूसरे थे साइरस पलोंजी मिस्त्री। 2012 में मिड में he was chosen by selection panel. एक सिलेक्शन पैनल ने इनको टाटा ग्रुप को हेड करने के लिए चुना और इन्होंने दिसंबर 2012 में चार्ज ले लिया टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड का। लेकिन अक्टूबर 2016 में जो टाटा ग्रुप्स की होल्डिंग कंपनी है ना टाटा सन्स, उसके बोर्ड ने मिस्त्री के खिलाफ वोट किया। पहले तो इनको चांस दिया कि तुम वॉलंटरली रिजाइन करो, इन्होंने वॉलंटरली रिजाइन नहीं किया, तो फिर वोटिंग डाल के साइरस मिस्त्री को एग्जीक्यूटिव चेयरमैन की पोस्ट से हटा दिया गया। ओके, अब यहाँ पे जब इनको चेयरमैन की पोस्ट से हटाया गया तो रतन टाटा कुछ समय के लिए इंटरमिम चेयरमैन बन गए और बाद में नटराजन चंद्रशेखर को नया चेयरमैन अपॉइंट किया गया। नटराजन चंद्रशेखर ऑलरेडी एक बड़ी पोस्ट पकड़ के बैठे थे टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज में। अब यहाँ पे आप देखो, ऑब्वियस ही बात है, अब आप साइरस मिस्त्री को एकदम से टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड के चेयरमैन की पोस्ट से हटा दोगे तो ये चुप बैठने वाले तो होंगे नहीं। तो ये चले गए भाई नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल में। नेशनल कंपनी लॉ ट्राइब्यूनल ने भी टाटा सन्स के फेवर में डिसीजन दिया, तो ये चले गए national company law appellate tribunal में। और national company law appellate tribunal में दिसंबर 2019 में चंद्रशेखर के अपॉइंटमेंट को इलीगल बोला और बोला कि नहीं भाई, साइरस मिस्त्री ही एक्चुअली में चेयरमैन रहेंगे, ये जो चंद्रशेखरन का अपॉइंटमेंट हुआ है ये गलत है। यानी कि national company law appellate tribunal ने साइरस मिस्त्री की फेवर में बोल दिया डिसीजन और टाटा के अगेंस्ट दे दिया डिसीजन। अब इनको हटाया गया था 2016 में, अक्टूबर 2016 में, और NCLAT ने इनको हटाने के डिसीजन को गलत कब बोला? दिसंबर 2019 में, ऑलमोस्ट तीन साल बाद। तो इन तीन सालों में क्या हुआ, इसकी टाइमलाइन समझनी पड़ेगी।
इस बीच में Supreme Court का भी इन्वॉल्वमेंट आएगा। NCLT, देखिए तीन चार पार्टीज यहाँ पे आएंगी। एक तो NCLT मुंबई आएगी, फिर NCLT की प्रिंसिपल बेंच दिल्ली आएगी, फिर national company law appellate tribunal यहाँ पे आएगा और Supreme Court यहाँ पे आएगा। तो ये चार ऑर्गेनाइजेशंस यहाँ पे इन्वॉल्व होंगे। बहरहाल मैं आपको बता दूं, टाटा सन्स प्राइवेट लिमिटेड का में 18% 4% स्टेक है किसका, साइरस मिस्त्री का, through his company Cyrus investment private limited. Cyrus investment private limited के थ्रू टाटा सन्स में 18.4% स्टेक रखते हैं साइरस मिस्त्री। लेकिन ज्यादातर जो इनके स्टेट्स हैं, स्टेक्स हैं ना, वो प्रेफरेंशियल शेयर्स के थ्रू है। अभी प्रेफरेंशियल शेयर्स क्या होते हैं वो भी मैं आपको बताता हूँ। इनकी जो नेटवर्थ है दस बिलियन डॉलर है। ठीक ठाक भाई अमीर इंसान है ये। नेशनल इंटीग्रेशन काउंसिल के भी एक समय पे ये मेंबर रहे हैं। अब क्रोनोलॉजी ऑफ इवेंट्स देखते हैं। 24 अक्टूबर 2016 को साइरस मिस्त्री को उखाड़ फेंका गया as the chairman of Tata Sons, और उसके बाद रतन टाटा बन गए इंटरिम चेयरमैन। जब इनको हटाया गया तो बोला गया कि रतन टाटा का रोल है इनको हटाने में। अब भाई हटा दिया गया तो चुप तो बैठेंगे नहीं। तो दिसंबर 2020 में क्या हुआ, ट्वेंटी दिसंबर 2016 में क्या हुआ, दो साइरस मिस्त्री की फैमिली बैक्ड इन्वेस्टमेंट फर्म्स, एक तो साइरस इन्वेस्टमेंट प्राइवेट लिमिटेड, दूसरा Sterling investment corporation private limited, ये चले गए national company law tribunal Mumbai में, और वहां पे जाके इन्होंने अपनी एप्लीकेशन दायर की कि भाई माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स का शोषण हो रहा है टाटा सन्स में, टाटा सन्स मिसमैनेजमेंट कर रहा है और माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स के अगेंस्ट बात कर रहा है। और कहीं ना कहीं इन दोनों कंपनीज ने ये जो साइरस मिस्त्री का रिमूवल है इसके अगेंस्ट भी केस फाइल किया। तो दो केस फाइल हो रहे हैं, एक तो साइरस मिस्त्री के रिमूवल का केस, ठीक है ना, कि भाई साइरस मिस्त्री पोस्ट पे रहने चाहिए या नहीं रहने चाहिए। दूसरा केस कि भाई माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स का शोषण हो रहा है। तो ये दो अलग-अलग केसेस यहाँ पे उठेंगे। 12 जनवरी 2017 को क्या हुआ कि टाटा सन ने एन चंद्रशेखरन को चेयरमैन बना दिया। एन चंद्रशेखरन पहले उस समय पे टीसीएस के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और मैनेजिंग डायरेक्टर थे, अब ये चेयरमैन बन गए किसके, टाटा सन्स के। 6 फरवरी 2017 को साइरस मिस्त्री को director of the board of Tata Sons से भी हटा दिया गया। तो पहले तो इनको चेयरमैन की पोस्ट से हटाया गया और फिर इनको डायरेक्टर की पोस्ट से हटा दिया। तो चेयरमैनशिप तो गई गई इनकी, डायरेक्टर की पोस्ट भी चली गई। अब भाई कहीं ना कहीं NCLT मुंबई में केस तो फाइल कर ही दिया था साइरस मिस्त्री ने। केस फाइल में NCLT मुंबई ने क्या बोला, NCLT मुंबई ने यह बोला है कि देखिए अगर आपको यहां पे समझिए, sets aside, NCLT Mumbai sets aside plea of the two investment firms of Cyrus Mistry family over maintainability issue, citing they didn't meet the criteria of 10% ownership in the company for filing a case of alleged oppression for minority shareholders under Companies Act.
सीधी सीधी बात यह है कि अगर माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स, देखिए दो प्रकार के शेयर होल्डर्स होते हैं, एक होते हैं स्मॉल शेयर होल्डर्स, एक होते हैं minority share holders. Small share holders वो होते हैं कंपनी एक्ट के हिसाब से जिन्होंने किसी एक कंपनी में बीस हजार रुपए तक इन्वेस्ट कर रखे हैं, बीस हजार से कम इन्वेस्ट कर रखे हैं। अगर आपने बीस हजार से ज्यादा इन्वेस्ट कर रखे हैं तो आप माइनॉरिटी शेयर होल्डर की कैटेगरी में आते हो। और कंपनी एक्ट में कहीं पे भी नहीं लिखा है कि माइनॉरिटी शेयर होल्डर बोर्ड में जगह रखेगा। अब मिस्त्री साहब को यहाँ पे दो पोस्टों से हटाया गया, एक तो उनको बोर्ड पर से डायरेक्टर की पोस्ट से हटा दिया गया, दूसरा उनको चेयरमैन की पोस्ट पर से हटा दिया गया। तो पहली बात तो साइरस मिस्त्री इस बात के लिए अपील कर रहे हैं कि मुझे चेयरमैन बनाए रखो, पहली चीज। दूसरा वो इस बात पे अपील कर रहे हैं कि भाई ये जो 10% की ओनरशिप वाला जो क्लॉज है ना, इसको हटा दो। बात यह है कि यहाँ पे साइरस मिस्त्री का जो व्यू पॉइंट था, जो नजरिया था, जो लीगल एंगल था, वो कमजोर पड़ रहा था। क्यों कमजोर पड़ रहा था? क्योंकि माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स के बिहाफ पे अगर आपको कुछ बोलना है तो आपके पास कम से कम 10% शेयर होना चाहिए कंपनी का। अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया कि साइरस मिस्त्री के पास टाटा सन्स में 18.4% शेयर है, लेकिन अब यहां पे मेन बात है, एक्चुअली में साइरस मिस्त्री के पास केवल 10% शेयर है, ठीक है ना। मतलब कि सॉरी, एक्चुअली में साइरस मिस्त्री के पास केवल 3% शेयर है, यानी लगभग 2.71% शेयर। तो अब आप बोलोगे कि एक तरफ मैं बता रहा हूं कि भाई साइरस मिस्त्री के पास 18.4% शेयर है, in fact Mistry family through its company के पास 18.4% शेयर है किसके, टाटा सन्स के, और एट द सेम टाइम मैं बता रहा हूं केवल 3% है या फिर लगभग 2.71%। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि आप एक्चुअल ओनरशिप में प्रेफरेंशियल शेयर्स को काउंट नहीं करते हो। अब आप बोलोगे प्रेफरेंशियल स्टॉक क्या होते हैं, मैं बताता हूं प्रेफरेंशियल स्टॉक क्या होते हैं। किसी एक कंपनी में दो प्रकार के स्टॉक्स होते हैं, एक प्रेफरेंशियल स्टॉक्स होते हैं, एक कॉमन स्टॉक्स होते हैं। जब भी मान लो कंपनी का डिविडेंड आया, प्रॉफिट आया, या मान लो कंपनी बैंकरप्ट हो रही है, बंद हो रही है, तो उस समय पे जो भी कंपनी के एसेट्स को बेच के पैसा आएगा, उस पैसे के थ्रू सबसे पहले प्रेफरेंशियल शेयर्स को पैसा दिया जाएगा, बाद में कॉमन स्टेक्स वाले को पैसा दिया जाएगा। मतलब रिस्क किसका ज्यादा है? कॉमन स्टेक वाले का रिस्क ज्यादा है, प्रेफरेंशियल स्टॉक वाले का रिस्क ज्यादा नहीं है। अगर आपके पास प्रेफरेंशियल स्टॉक है, मतलब कंपनी जब वाइंड अप होगी तो सबसे पहले आपको आपका पैसा मिल जाएगा, बाद में कॉमन स्टॉक वाले को पैसा मिलेगा। तो यहाँ पे 18.4% जो स्टेक है ना साइरस मिस्त्री की फैमिली के पास, वो प्रेफरेंशियल शेयर्स में ज्यादा है। एक्चुअली में कॉमन स्टॉक इनके पास केवल 2.71% है। और अगर कॉमन स्टॉक नॉर्मल ओनरशिप अगर आपके पास 10% से ज्यादा है तो, तो आप माइनॉरिटी के बिहाफ पे डंका पीट सकते हो कि हमारा शोषण हो रहा है। जब आपके पास 10% शेयर ही नहीं आए तो आप केस फाइल ही नहीं कर सकते टाटा सन्स के अगेंस्ट। और यहीं पे फंस गए साइरस मिस्त्री।
Cyrus Mistry के पास 18% शेयर्स हैं, बट वो प्रेफरेंशियल स्टॉक्स में है, कॉमन स्टॉक्स में नहीं है, ठीक है ना भाई। तो यहाँ पे अप्रैल 17 2017 को NCLT मुंबई ने क्या किया कि जो दो इन्वेस्टमेंट फर्म्स थी ना, जो कि साइरस मिस्त्री के बिहाफ पे यहाँ पे केस लड़ रही थी, उनको ये बोला कि जो 10% की ओनरशिप की क्राइटेरिया का आप वेवर चाह रहे हो ना, ये वेवर आपको नहीं मिलेगा। मतलब कंपनीज एक्ट के अंदर साफ साफ ले लिखा हुआ है कि माइनॉरिटी का झंडा, माइनॉरिटी के राइट्स का झंडा आप तब उठा सकते हो जब आपके पास कम से कम 10% शेयर्स हैं। अगर उससे कम है तो आप झंडा नहीं उठा सकते हो। मतलब तब आप ये नहीं बोल सकते कि माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स के साथ कुछ गलत हो रहा है। जिसके पास 10% से ज्यादा शेयर है वो बोले तो बात समझ में आती है। अब जब NCLT से काम नहीं बना, NCLT मुंबई ने साइरस मिस्त्री की फेवर में बात नहीं की, तो साइरस मिस्त्री और उनकी फैमिली कहाँ चली गई? NCLAT के पास चली गई, national company law appellate tribunal के पास चली गई, ठीक है। अब यहाँ पे NCLAT ने क्या बोला, 21 सितंबर 2017 को केस के पास चला गया। It allows pleas by two investment firms seeking waiver in filing case of operation and management against Tata Sons. It however dismissed Cyrus Mistry's other petition of maintainability. देखिए, साइरस पिटीशन की जो मेंटेनेबिलिटी की पिटीशन थी कि मुझे बोर्ड का डायरेक्टर बना रहने दो, मुझे चेयरमैन बना रहने दो, इसके ऊपर तो NCLAT ने मना कर दिया, ठीक है ना, मतलब चेयरमैनशिप के लिए मना कर दिया। यहाँ पे देखिए दो चीजें हैं, NCLAT अगर आप आगे देखोगे तो NCLAT will reinstate Cyrus Mistry as the executive chairman, लेकिन यहाँ पे NCLAT NCLT से अलग हो रहा है। NCLAT ये बोल रहा है कि ये जो साइरस मिस्त्री की ये वाली जो पोजीशन है ना कि भाई ये जो 10% वाली कंडीशन का हमको वेवर दे दो, ये वेवर तो साइरस मिस्त्री को मिल नहीं पाएगा, क्योंकि साइरस मिस्त्री की फैमिली के पास केवल एक्चुअली में 2.71% शेयर्स हैं यहाँ पे। अब इसी बात है, देखिए NCLAT से कोई प्रॉपर रिस्पॉन्स मिला नहीं है, लेकिन यहाँ पे NCLAT ने NCLT मुंबई को क्या बोला, NCLT मुंबई को ये बोला कि भाई ये जो दो इन्वेस्टमेंट फर्म्स है ना, इन्होंने जो वेवर मांगा है in case of operation and mismanagement, इसके रिस्पेक्ट में आप थोड़ी बहुत बातचीत कर सकते हो। कुल मिला के NCLAT का स्टैंड यहाँ पे क्या है, NCLAT का स्टैंड यहाँ पे ये है कि ये जो साइरस मिस्त्री का ग्रुप बोल रहा है कि हमारे पास ये जो 10% ओनरशिप है इससे ज्यादा है, इस बात के ऊपर साफ-साफ मना कर रहा है NCLAT। NCLAT बोल रहा है आपके पास 3% से कम है, केवल 2.71% है। जो 18% की ओनरशिप है वो प्रेफरेंशियल स्टॉक्स की, जो कि कंपनी एक्ट्स के हिसाब से सही नहीं है। एक्चुअल ओनरशिप कॉमन स्टॉक्स के हिसाब से देखी जाती है, प्रेफरेंशियल स्टॉक्स के हिसाब से नहीं देखी जाती है। एट द सेम टाइम यहाँ पे NCLAT ने ये ऑर्डर भी इशू किया NCLT मुंबई को, यानी national company law appellate tribunal, national company law tribunal Mumbai को ये ऑर्डर इशू कर रहा है कि आप एक बार के लिए इस बात पे इंक्वायरी जरूर करो कि क्या टाटा सन्स के मेजॉरिटी स्टेक होल्डर्स क्या सच में माइनॉरिटी के अगेंस्ट कोई काम कर रहे हैं। मतलब कि यहाँ पे जो इल्जाम लगाए थे मिस्त्री ने किसके ऊपर, टाटा सन्स के ऊपर, कि ये भाई माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स को परेशान कर रहे हैं, इन इल्जामों में, इन एलिगेशंस में इन्वेस्टिगेशन करने को बोला NCLAT ने किसको, NCLT मुंबई को। But at the same time NCLAT ने साइरस मिस्त्री को यह भी बोल दिया कि तुम्हारे पास 10% से कम शेयर है, तुम्हारे पास 18.4% शेयर्स है नहीं, इसलिए एक लिमिट से ज्यादा बकवास करो मत। दो चीजें यहाँ पे निकल के आती हैं। अभी ऐसे केसेस में 5 अक्टूबर 2017 को ये जो दो इन्वेस्टमेंट फर्म्स थी जो कि on behalf of Cyrus Mistry लड़ रही थी, ये NCLT की प्रिंसिपल बेंच दिल्ली के पास चले गए और उनसे बोले कि NCLT मुंबई में पार्शियलिटी हो रही है तो आप केस अपने पास ट्रांसफर कर लो। मतलब इन लोगों ने बोला कि NCLT मुंबई है वो थोड़ा टाटा प्रो हो रहा है तो आप केस को दिल्ली ट्रांसफर कर लो। ये साइरस मिस्त्री की बिहाफ की कंपनी जाके बोल रही प्रिंसिपल बेंच ऑफ न्यू दिल्ली ने। Principal bench of New Delhi ने इनको लगाई फटकार, इनके ऊपर 10 लाख का फाइन और लगाया और बोला NCLT मुंबई में जाओ दौड़ते हुए। तो ये फिर वापस आ गए NCLT मुंबई में दौड़ते हुए। अब जैसा कि मैंने आपको बताया था कि 21 सितंबर 2017 को NCLAT ने NCLT मुंबई से बोला कि भाई देखो कि जो एलिगेशंस लगाए जा रहे हैं क्या वो सही है या गलत है। 9 जुलाई 2018 को, यहां देखिए, wait a minute, ninth of July 2018 को NCLT मुंबई ने जो काम इसको NCLAT ने करने को बोला, प्लिया, ये जो मिस्त्री की प्लिया है ना, इसको डिसमिस कर दिया। उसने ये बोला कि भाई ये जो एलिगेशंस लगाए गए हैं ना रैम्पेंट मिसकंडक्ट के रतन टाटा के ऊपर, उनके कंपनी बोर्ड के ऊपर, ये गलत है। NCLT किसी भी प्रकार की गलती नहीं पा रही है, ना रतन टाटा में और ना ही टाटा सन्स के मेजॉरिटी शेयर होल्डर्स में। ठीक है भाई। फिर अगस्त 3 2018 को ये जो दो इन्वेस्टमेंट फर्म्स हैं ये फिर से NCLAT के पास पहुंची, ठीक है ना, और NCLAT के पास पहुंच के जो NCLT का ऑर्डर आ रहा था कि इनकी प्लिया को डिसमिस कर दिया गया था, challenging his removal as the chairman of the company, मतलब कि फिर से यहां पे देखिए 9 जुलाई 2018 को NCLT मुंबई ने फिर से बोला कि जो साइरस मिस्त्री को हटाया गया ये सही है और किसी भी प्रकार का मिसकंडक्ट नहीं हुआ है टाटा सन्स की तरफ से, मेजॉरिटी शेयर होल्डर की तरफ से। इसके अगेंस्ट फिर से ये कंपनियां चली गई NCLAT के पास और फिर से जाके NCLAT से बोल रही साहब हमारे खिलाफ अत्याचार हो रहा है, मुझे मेरी पोस्ट से हटा दिया गया है, मुझे मेरी पोस्ट पर रीइंस्टेट करिए। अब NCLAT ने कंपनी के बिहाफ पे तो नहीं, but in the personal capacity of Cyrus Mistry, Cyrus Mistry को एक इंडिविजुअल मानते हुए केस को एंटरटेन कर लिया और जो पिटिशंस दो कंपनी ने फाइल की थी उन पिटिशंस के पॉइंट्स को भी नोट किया, साइरस मिस्त्री के पॉइंट को भी नोट किया, ठीक है भाई, और इसके ऊपर हियरिंग चालू हुई। और 18 दिसंबर 2019 को कुछ अनएक्सपेक्टेड हुआ। NCLAT ने क्या बोला कि भाई साइरस मिस्त्री एग्जीक्यूटिव चेयरमैन रहेंगे टाटा सन्स को और जो चंद्रशेखरन अपॉइंट किए गए हैं ये इलीगल है। लेकिन ऑब्वियस सी बात है साइरस मिस्त्री का चेयरमैन बनना 4 वीक्स के लिए डिले किया गया। क्यों? क्योंकि ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे NCLAT को भी पता था कि Tata Sons counter appeal file करेंगे।
और वही हुआ, टाटा सन्स ने 2 जनवरी 2020 को NCLT के डिसीजन के अगेंस्ट आप कह सकते हो 18 दिसंबर 2019 को Supreme Court में चले गए। तो मतलब ये जो एक मिनट, 18 दिसंबर 2019 को जो डिसीजन आया था NCLAT का, इस डिसीजन के अगेंस्ट 2 जनवरी 2020 को टाटा सन वाले Supreme Court में चले गए। Supreme Court ने शुरुआत में तो NCLAT के डिसीजन को स्टे कर दिया, ओके, बट फाइनली देखिए यहाँ पे Supreme Court जजमेंट क्या दे रहा है। 22 सितंबर 2020 को Supreme Court क्या बोलता है, it restrains Shapoorji Pallonji group from pledging its shares in Tata Sons. पहली बात तो ये जो शापूरजी पालोनजी ग्रुप है, ये जो टाटा सन्स में अपने शेयर्स को प्लेज कर रहा है, इसको रिस्ट्रेन कर रहे हैं। उसके बाद देखिए फाइनल हियरिंग शुरू होती है 8 दिसंबर। कुल मिला के दो कंपनीज थी जो कि साइरस मिस्त्री के ऑन बिहाफ बोल रही थी, और ये दो कंपनीज मिलके टाटा सन्स को नीचे ना दिखा पाए और साइरस मिस्त्री की पोजीशन को इलॉजिकली ऊपर ना कर पाए, इसलिए शापूरजी पालोनजी जो अपने नंबर ऑफ शेयर्स को साइरस मिस्त्री की तरफ मिलाने की बात कर रहा था, इस चीज को रोक दिया Supreme Court ने। Supreme Court ने इसके ऊपर पूरी हियरिंग करी और फाइनली Supreme Court ने अपना वर्डिक्ट दिया, और वर्डिक्ट में टाटा ग्रुप की अपील को सही माना गया और साइरस मिस्त्री के रिमूवल को भी यहाँ पे सही माना गया। Supreme Court ने बोला कि टाटा ग्रुप का जो डिसीजन था साइरस पालोनजी मिस्त्री को as the chairman and executive director of the group से हटाने का, ये बिल्कुल सही था। कॉर्पोरेट इंडिया में एक बहुत बड़ी लंबी लड़ाई के रिस्पेक्ट में इस पर्टिकुलर पूरे इवेंट को देखा जाता है। फाइनली इसका यहाँ पे आप कह सकते हो डिसीजन निकल के आया है। साफ साफ ये बोला गया कि जो अट्ठारह दशमलव सैंतीस परसेंट के शेयर्स हैं, ये जो मिस्त्री फैमिली ओन करती है शापूरजी पालोनजी ग्रुप, ये ओवरऑल 10% की लिमिट को वॉयलेट मतलब क्रॉस नहीं करते हैं, क्योंकि ज्यादातर प्रेफरेंशियल शेयर्स हैं। सिंपल बात यहाँ पे ये है। ओके, अच्छा, इस पूरी हियरिंग के दौरान ऑब्वियस सी बात है केस टाटा सन्स के फेवर में गया है और साइरस मिस्त्री के अगेंस्ट गया है। अब इस पूरे केस के दौरान शापूरजी पालोनजी ने ये बोला है कि हम टाटा सन्स से एग्जिट कर जाएंगे। ठीक है भाई, अब यहाँ पे एक और इश्यू उठने वाला है। टाटा सन्स का ये बोलना है कि जो शापूरजी पालोनजी के जो नंबर ऑफ शेयर्स हैं, साइरस मिस्त्री के जो नंबर ऑफ शेयर्स हैं, इनकी वैल्यू सत्तर हजार करोड़ से अस्सी हजार करोड़ है। At the same time Cyrus Mistry क्या बोल रहा है कि इन शेयर्स की वैल्यू लगभग एक दशमलव पचहत्तर लाख करोड़ है। तो ये एक और नई बहस होने वाली है आगे आने वाले समय में। अभी बहस पूरी तरीके से खत्म हुई नहीं है। At the same time Supreme Court ये भी बोल रही है कि अगर आप एक माइनॉरिटी शेयर होल्डर हो, इसका मतलब ये नहीं है कि आप बोर्ड के मेंबर ही बन जाओगे। माइनॉरिटी शेयर होल्डर बनना आपको ये राइट नहीं देता है कि आप ऑटोमेटिकली बोर्ड के मेंबर भी बन जाओ। माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स के लिए अगर उस कंपनी के आर्टिकल्स ऑफ एसोसिएशन और मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में प्रॉपर प्रोविजन दे रखा है कि माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स को बोर्ड मेंबर बनाया जाएगा, तभी वो बनेंगे। स्टैट्यूटरी नहीं है यहाँ पे कोई चीज, मतलब कंपनीज एक्ट में ये कहीं पे भी नहीं लिखा हुआ है कि अगर आप माइनॉरिटी शेयर होल्डर हो तो आप बोर्ड के मेंबर बनोगे। हाँ, आपने अपनी कंपनी के आर्टिकल्स में और मेमोरेंडम में लिख रखा है तो बात अलग है।
प्लस यहाँ पे article 75 of the article of association को लेकर भी थोड़ी बहस हुई है। Article 75 of the article of association Tata company को ये राइट देता है कि वो किसी माइनॉरिटी और स्मॉल शेयर होल्डर के शेयर्स को फेयर मार्केट वैल्यू पे खरीद सकते हैं। अब यहाँ पे फंस गए कौन? टाटा मिस्त्री, सॉरी Cyrus Mistry. Cyrus Mistry के पास कॉमन स्टॉक्स वाले शेयर हैं 2.71% और टोटल स्टॉक्स लगभग 18.5% है। अब ये माइनॉरिटी शेयर होल्डर की कैटेगरी में आते हैं। Article 75 of Tata Sons private limited ये बोलता है कि भाई माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स के शेयर्स को टाटा ग्रुप खरीद सकता है फेयर प्राइस देके। अब यहाँ पे शापूरजी पालोनजी को और Cyrus Mistry को डर कर लग रहा है कि इस आर्टिकल 75 का इस्तेमाल करके टाटा इनके शापूरजी पालोनजी वाले शेयर्स को हड़प सकते हैं, इसलिए Supreme Court के सामने ये दरखास्त की है Cyrus Mistry ने और शापूरजी पालोनजी ने कि हमारे ये जो माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स हैं ये इनको ना खरीदने दिया जाए। अब ये एक नई बहस है जो आगे वाले, आने वाले समय में क्लियर होगी। यहाँ पे एक और फर्क है स्मॉल शेयर होल्डर्स और माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स। वो शेयर होल्डर्स जिन्होंने बीस हजार रुपए तक के शेयर खरीद रखे हैं कंपनी में, वो स्मॉल शेयर होल्डर्स होते हैं, और जितने भी स्मॉल शेयर होल्डर्स हैं वो कंबाइंडली एक मेंबर को बोर्ड में भेज सकते हैं। लेकिन माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स बोर्ड में बैठेंगे कि नहीं बैठेंगे ये इस बात पे डिपेंड करेगा कि उस कंपनी के आर्टिकल और मेमोरेंडम क्या बोलते हैं। समझ गए? तो मतलब कि अगर आप माइनॉरिटी शेयर होल्डर हो, इसका मतलब ये नहीं कि ऑटोमेटिकली आप बोर्ड पे पहुंच जाओगे। ये बात यहाँ पे प्रॉपर तरीके से क्लियर कर दी गई। अब कुल मिला के ये इशू तो देखिए रिजॉल्व हो गया, हालांकि रिजॉल्व नहीं हुआ, अब इसमें बहुत बहस होने वाली है। शापूरजी पालोनजी टाटा सन से बाहर निकलेंगे। टाटा सन से बाहर निकलने के लिए टाटा सन इनको कितना पैसा देता है उसके ऊपर भी डिस्प्यूट होगा, उसके ऊपर भी देखना Supreme Court इन्वॉल्व होने वाला है। उसके साथ साथ माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स को लेके कॉर्पोरेट इंडिया में अब बातें उठेंगी। कहीं ना कहीं जो माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स हैं, अगर वो किसी बड़ी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहेंगे, मान लो आप बहुत बड़े आदमी हो और आप किसी जियो जैसी कंपनी में डेढ़ लाख करोड़ रुपए डाल के दस परसेंट शेयर खरीद लेते हो, तो आप अब इस दस परसेंट शेयर को खरीदते वक्त ये बोलोगे कि अपने आर्टिकल और मेमोरेंडम को अमेंड करो और वहां पे ये लिखो कि आपके बोर्ड में मुझे डायरेक्टर की तरह पोस्ट मिलेगी। क्योंकि यहाँ पे मिस्त्री के साथ यही हुआ है, इनके आर्टिकल और मेमोरेंडम में लिखा नहीं था टाटा सन्स के कि अगर आप माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स को बोर्ड पे जगह मिलेगी, और इस बेसिस पे बोर्ड से उठा के बाहर फेंक दिया गया Cyrus Mistry को। तो आगे आने वाले समय में जब भी कॉर्पोरेट इंडिया में इस प्रकार की कोई भी डीलिंग होगी तो ऑटोमेटिकली ये प्रोविजन रखने की कोशिश करेगा माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स कि मुझे बोर्ड में जगह मिले on account of me being a minority shareholder. तो ये तो पूरा एनालिसिस थोड़ा सा ट्रिकी टॉपिक है, मुझे पता है, जितने आसान तरीके से हो सका मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश की। Thank you for watching, have a great day.